फर्स्ट चैप्टर आपके बुक का, issue of share. इस चैप्टर के बारे में अगर मैं बताऊं तो इस चैप्टर को आपने पहले थोड़ा करा हुआ है, और पहले की अगर मैं बात करूं तो आपने जब कंपनी अकाउंट किया था ट्वेल्थ में तो लगभग लगभग वही। तो मैं पहले बेसिक बेसिक चीज़ें बता देता हूं और थोड़ा सा मैं स्पीड लेके चलूंगा, समझ में सारा आएगा ट्वेल्थ वाला, ठीक है ना, कि क्या क्या चीज़ें होती है इश्यू ऑफ शेयर्स में, क्या क्या चीज़ें नहीं होता। और ये आगे फिर डेप्थ में जैसे जैसे जाता जाएगा वो आपको क्लियर होता जाएगा। तो इश्यू ऑफ शेयर्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले शेयर इशू कौन कर सकता है, तो एनी कंपनी, कोई भी कंपनी शेयर्स को इशू कर सकता है। तो सर एनी कंपनी का मतलब कंपनी कितने तरीके के हैं मेनली? हमारे पास दो तरीके के कंपनी है, या तो लिमिटेड होगा या प्राइवेट लिमिटेड कंपनी हो सकता है। तो हमारे सिलेबस में जो सारे क्वेश्चन पढ़ेंगे बेसिकली वो लिमिटेड कंपनी के शेयर्स इशू की बात करेंगे, क्योंकि प्राइवेट लिमिटेड का एक लिमिटेशन यही होता है कि अपने शेयर्स को वो ट्रांसफर नहीं कर सकता। तो प्राइवेट लिमिटेड वाले हमारे नहीं और लिमिटेड वाला हम ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेंगे, और क्वेश्चन में तो पता भी नहीं चलेगा कि कौन सा आपने करना है। अब सर लिमिटेड कंपनी हो चाहे प्राइवेट लिमिटेड, शेयर्स इशू कराने के लिए पहले ये वर्ड आपके दुकान के आगे लगा होना चाहिए। इस वर्ड को दुकान के आगे का लगने का मतलब है, जैसे बिजनेस है, आपने एक बिजनेस स्टार्ट किया, उस बिजनेस के आगे ये वर्ड लगाने के लिए आपको कुछ गवर्नमेंट की कंडीशन पूरी करनी होगी। इस वर्ड को लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, और रजिस्ट्रेशन जो करवाना होगा वो आरओसी के पास करवाना होगा, जो कि होता है रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी। इनकी वेबसाइट भी है एमसीए के नाम से, मिनिस्ट्री कॉर्पोरेट अफेयर्स के नाम से, आपका एमसीए के नाम से एक वेबसाइट है, वहां पे चले जाते हैं, वहां रजिस्ट्रेशन कराते हैं। रजिस्ट्रेशन कराने जैसे ही उस वेबसाइट पे जाएंगे ना, पहले ऑफलाइन हुआ करता था, अब तो सारा ऑनलाइन हो गया है। तो जैसे ही जाओगे वहां रजिस्ट्रेशन कराने के लिए तो सबसे पहले आपका यूजर आईडी पासवर्ड जो भी बनता है वो बन जाएगा। इसके बाद आपसे बोला जाएगा कि आप कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करो। तो डॉक्यूमेंट जो अपलोड बोलेगा वो क्या-क्या बोल सकता है, नंबर वन, सबसे पहले बोलेगा वो एमओए अपलोड करो, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। दूसरा बोलेगा आपको एओए अपलोड करो, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। तीसरा एनी रिक्वायर्ड, हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाते, जो भी रिक्वायर्ड होगा, क्योंकि मेन डिटेल इसी में होता है। एमओए की बात करें तो एमओए के अंदर वो बेसिकली जब हम डॉक्यूमेंट रजिस्टर करेंगे तो इसके अंदर बेसिकली छह पॉइंट्स को देखा जाता है।
पहला पॉइंट हमारा जो होता है इसके अंदर, जब हम रजिस्ट्रेशन कराने जाएँगे तो डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे तो डॉक्यूमेंट एक पेज का नहीं होगा, सारी डिटेल होगा। क्या क्या डिटेल होगा इसमें? कंपनी का नाम, नाम के बाद कंपनी के ऑब्जेक्टिव, कंपनी का एड्रेस, कंपनी पे कितने लाइबिलिटी है, कंपनी का शेयर कैपिटल कितना होगा और कंपनी के अंदर कौन कौन प्रमोटर होगा, किस किस ने रजिस्ट्रेशन किया होगा। तो यहाँ पे क्या क्या होगा, सबसे पहले नेम। कुछ कुछ स्टूडेंट का कहना होता है सर नेम कुछ भी रख सकते हैं, नहीं, नेम सिमिलर नहीं होना चाहिए और या एग्जैक्ट भी नहीं होना चाहिए किसके जैसा, जो कि पहले से रजिस्टर्ड है वैसा नेम नहीं होना चाहिए। नेम इसके अंदर आप अपलोड करोगे, मैं बैकग्राउंड बता रहा हूं बस बेसिकला। और इसके बाद और क्या करेंगे हम, इसके अंदर हम एड्रेस डालेंगे, एड्रेस के बाद ऑब्जेक्ट डालेंगे, ऑब्जेक्ट के बाद इसी के अंदर एक पॉइंट आएगा शेयर कैपिटल का। तो हम सिर्फ जो पढ़ रहे हैं वहाँ तक की बात करेंगे। उसके बाद सब्सक्रिप्शन क्लॉज भी होता है। बेसिकली ये सारे क्लॉज होते हैं। आपने कंपनी लॉ के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है एमओए। एओए में क्या होगा, कंपनी के rule and regulation. Sir rule and regulation के शेयर्स पे हमें इंटरेस्ट कॉल्स इन एरियर पे होगा या नहीं होगा, कॉल्स इन एडवांस पे इंटरेस्ट होगा या नहीं होगा, शेयर्स को फोरफीचर करने के क्या रूल होंगे, कंपनी आगे किस तरीके से चलेगा, लोन लेगा या नहीं लेगा, तो वो सारे रूल एंड रेगुलेशन कहां होते हैं, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में। हमें तो शेयर्स की बात करना है तो हमें ने शेयर्स वाले पॉइंट्स को किसमें रखा होगा, एम ओ ए में, इसमें रख दिया होगा इस वाले पॉइंट में। जैसे ही शेयर्स वाले पॉइंट को रखा होगा तो जैसे ही मैंने इसके पॉइंट को डाला होगा तो हमें जब शेयर्स रखेंगे ना तो शेयर्स का नंबर ऑफ शेयर्स रखना होता है,
ऑथराइज
नंबर ऑफ शेयर्स। तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने रख सकते हैं मैक्सिमम, नो लिमिट, कितने भी रख सकते हो। लेकिन एक बात याद रहे, हर शेयर के बदले आपको स्टैम्प ड्यूटी पेड करना होता है रजिस्ट्रेशन कराते टाइम पे। तो आप जो वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाओगे ना शेयर, तो अपने हैसियत के हिसाब से ही कराओगे, है कि नहीं, अपने अकॉर्डिंग करवाओगे। तो यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स के केस के अंदर नो लिमिट है, लेकिन कितना, जो आपने नंबर ऑफ शेयर्स कहाँ पे लिख दिया मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में, उस शेयर्स को बोला जाएगा रजिस्टर्ड कैपिटल, रजिस्टर्ड कैपिटल, या फिर इसको बोला जाता है, थोड़ा याद आएगा आपको, ऑथराइज कैपिटल, ऑथराइज कैपिटल, या फिर बोला जाता है इसको एक और नाम, नॉमिनल कैपिटल, नॉमिनल कैपिटल क्या बोला जाएगा? तो sir authorise capital, registered capital या नॉमिनल कैपिटल क्या होता है, जिस शेयर से अपने आप को, जितने नंबर ऑफ शेयर से अपने आप को रजिस्ट्रेशन कराते हैं उसी को क्या बोलते हैं हम, रजिस्टर्ड कैपिटल या फिर ऑथराइज कैपिटल या नॉमिनल कैपिटल।
रजिस्टर्ड कैपिटल
मान लेते हैं कि मैंने रजिस्ट्रेशन अपने कंपनी का कराया और नंबर ऑफ शेयर्स जो हैं नंबर ऑफ शेयर्स एक लाख है, ये मैंने रजिस्ट्रेशन कराया। अब मुझे इसमें से ही शेयर्स पब्लिक को बेचने होते हैं। मान लो मैं इसमें से पब्लिक को शेयर्स बेचूँगा, और ये सारी बेसिक चीजें थोड़ी-थोड़ी आपको आइडिया जरूर होगा पहले से। ये शेयर्स अगर हम पब्लिक को बेचते हैं तो मान लो मैं बेचने के लिए तैयारी कर रहा हूं, मैंने सोचा यार पाँच हजार शेयर बेचा जाए, तो जो पाँच हजार शेयर मैं बेचने के लिए निकला इसको बोलेंगे हम इश्यूड कैपिटल, ठीक है। और एक और नाम है इसका, फ्लोटेड कैपिटल भी बोलेंगे इसको ना, तो कई बार क्वेश्चन में आ जाता है।
भैया पेड अप कहाँ आता है?
अभी स्टार्ट करने देते हैं पहले, फिर देखते हैं पेड अप कॉल्ड अप का, ठीक है ना। तो नंबर ऑफ शेयर्स आ गया हमारा, ये नंबर ऑफ शेयर्स में से हम बेचने कितने गए, लेकिन ये तो नंबर है, क्या हम एक शेयर को एक रुपए में बेचेंगे? तो हर शेयर का एक वैल्यू होता है जो प्री डिटरमाइंड होता है। जैसे कि मैं मान लेता हूँ सपोज एग्जांपल दस रुपए, मैक्सिमम शेयर्स का वैल्यू क्या होता है दस रुपए, इसको हम बोलते हैं फेस वैल्यू। तो इसका मतलब मैं अगर पाँच हजार शेयर बेचूँगा तो मार्केट से कितने पैसे इकट्ठा कर पाऊँगा बताओ? पचास हजार रुपए इकट्ठा कर पाऊँगा। और इसी को बोला जाता है नॉमिनल वैल्यू। कुछ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर नॉमिनल कैपिटल और नॉमिनल वैल्यू दोनों बातें अलग-अलग हैं। तो जितना शेयर मैंने रजिस्ट्रेशन कराया वो ऑथराइज कैपिटल, उसमें से जितना मैं पब्लिक को बेचने के लिए जाऊँगा उसको क्या बोलेंगे? इशूड। इसके अंदर अब केसेस हो सकते हैं तीन। सर इसमें क्या तीन केसेस हो सकते हैं? हो सकता है कि पूरे पाँच हजार शेयर बिक जाए, पॉसिबिलिटी है कि सारा का सारा सोल्ड आउट हो जाए यानी पब्लिक खरीद ले, तो ऐसे सिचुएशन में बोलेंगे फुल्ली। दूसरा सेकंड केस हमारा ऐसा पॉसिबिलिटी हो सकता है कि हम पाँच हजार की जगह पे हमारे छह हजार पब्लिक शेयर खरीदने को तैयार हों, लेकिन हम पब्लिक को देंगे पाँच हजार ही, भले ही पब्लिक छह हजार मांग ले, उससे फर्क नहीं पड़ता। उसके क्या ट्रीटमेंट होगी हम जर्नल में देखेंगे। तो अगर ऐसा सोल्ड हो जाता है, अगर हमारे छह हजार मांग लेते हैं तो इसको बोला जाएगा ओवर। लेकिन ऐसा भी पॉसिबल है कि हम पाँच हजार बेचने गए लेकिन हमारे पाँच हजार से कम मान लेते हैं कि उनचास हजार ही बेच पाए, सॉरी उनचास सौ, फोर्टी नाइन हंड्रेड ही बेच पाए हम, ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है। तो ऐसे सिचुएशन को बोला जाता है
अंडर
अंडर सब्सक्राइब। क्या ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है कि हम पाँच हजार बेचने जाएँ और सिर्फ हजार शेयर बेचें? ऐसा पॉसिबल नहीं होना चाहिए। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट जब भी बोलूं ना तो हमारे कंपनी के लिए गवर्नमेंट दो ही है, एक है हमारा आरओसी और एक है सेबी, दो ही है गवर्नमेंट। अगर मैं गवर्नमेंट की बात करूं तो, तो गवर्नमेंट के हिसाब से, रूल के हिसाब से लॉ ये कहता है कि आप अगर 90% अपने शेयर्स को बेचने में कामयाब नहीं हो पाते तो आपकी कंपनी का शेयर इशू हो ही नहीं सकता। पहला रूल, यानी मिनिमम कितना बेचना है आपको? 90%। अगर बोलूं कि मैंने 5000 इशू किए हैं और मैं सिर्फ 4000 शेयर बेचने में कामयाब हो गया तो कंपनी को बंद करना पड़ सकता है। मिनिमम सब्सक्रिप्शन कितने परसेंट है हमारे? 90%। तो हमने देखो, सबसे पहले मैं दोबारा रिकॉल करता हूं फटाफट से, जिस शेयर से अपने आप को रजिस्ट्रेशन करवाते हैं एमओए के अंदर उसे क्या बोलते हैं? ऑथराइज कैपिटल या फिर रजिस्टर्ड कैपिटल या नॉमिनल कैपिटल। ठीक है, अब रजिस्टर्ड भी हो गया, उसके बाद एक शेयर कितने का होना चाहिए? नॉर्मली 10 रुपए का, तो इसको हम क्या बोलेंगे? फेस वैल्यू या नॉमिनल वैल्यू। इसमें से मैंने 5000 शेयर इशू कर दिया, यानी बेचने की तैयारी करी है, तो उसे क्या बोलेंगे? इशूड कैपिटल। अगर 1 लाख शेयर से रजिस्ट्रेशन कराया है और अगर मान लेते हैं कि यहां पे देखा जाए कि मैं 1,10,000 शेयर बेचना चाहूं तो क्या पॉसिबल है? Not possible. 1 lakh तक आप शेयर्स को इशू कर सकते हो या उससे कम कर सकते हो, 1 लाख से ज्यादा नहीं कर सकते। अब 5000 बेचने गया, पूरे 5000 मेरे मार्केट में शेयर होल्डर ने सब्सक्राइब कर लिया, तो इसको क्या बोलेंगे हम? Fully subscribe. अगर 6000 मांगने आ गए पब्लिक तो क्या बोलेंगे?
Over
ओवर सब्सक्राइब। अगर 5000 से कम बिकते हैं लेकिन 90% तक, तो उसे क्या बोलेंगे हम?
अंडर
अंडर सब्सक्राइब। तो ये बेसिक बेसिक ये मैं वर्ड्स बता रहा हूं जो क्वेश्चन में इस्तेमाल होगा, जैसे X Y Z limited, under subscribe by capital, ये सारी वर्ड क्या होंगे, इस्तेमाल होगा। यहां तक कोई दिक्कत आपको? यहां तक क्लियर है? तो एक बार ये बेसिक बेसिक वर्ड्स को नोट करिए आप, फिर मैं आता हूं इसके जो आपके कॉल्स होते हैं उसके ऊपर। यहां तक कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, बाकी नहीं तो नोट करिए, फिर उसके बाद इसके कॉल पे आते हैं।
भैया मिनिमम कितनी प्राइस रख सकते हैं एक शेयर का?
अभी तो आए नहीं ना प्राइस पे, तो मैंने कहा ना इसके बाद तो हम आएंगे और आगे। अभी तो मैंने नंबर पे काम किया है, प्राइस पे भी इसके बाद आएंगे। तो मैं शेयर्स की बात करूं तो हर एक शेयर्स का प्राइस वैसे कुछ भी हो सकता है, फेस वैल्यू। जनरली हमें जो क्वेश्चन देखने को मिलता है और जनरली जो मैक्सिमम टाइम तक होता है वो दस रुपए होता है। जो हमारा शेयर्स का प्राइस होता है ना, और इस प्राइस की अगर हम बात करें तो मैं दस रुपए मान के चल रहा हूं, तो ये जो दस रुपए इसको किस नाम से मैंने बोला? Face value. अब ये दस रुपए कंपनी मांगेगी और पब्लिक को देना है। क्या पब्लिक को जबरदस्ती देना है? पब्लिक की मर्जी है। जो पब्लिक कंपनी के शेयर्स को खरीदने में इंटरेस्टेड होगी वो दस रुपए देगी। कंपनी के पास दो ऑप्शन अवेलेबल है सर। दो ऑप्शन कौन कौन से अवेलेबल है? या तो कंपनी आपसे एक साथ दस रुपए मंगवा ले कि दस रुपए जाओ लेके आओ, option number one. Option number one अगर मैं बात करूं तो ऑप्शन नंबर वन ये है कि आप मुझे फुल पेमेंट कर दो, फुल पेड, यानी फुल पेड का मतलब है आप कितना दे दो मुझे, दस रुपए पूरे दे दो। एक तो ये हो सकता है, अगर आपने हजार शेयर मांगे हैं और हजार के हिसाब से देखा जाए तो दस हजार रुपए हो जाएंगे आपके, हजार शेयर मांगे दस रुपए के हिसाब से। दूसरा कंपनी के पास ऑप्शन है इंस्टॉलमेंट में, दूसरा कंपनी के पास ऑप्शन है इंस्टॉलमेंट में मंगवा ले, ठीक है। फुल पेमेंट के केस के अंदर और इंस्टॉलमेंट में क्या फर्क है? इंस्टॉलमेंट का मतलब है दस रुपए को टुकड़ों में मंगवाना। जैसे मान लेते हैं दस रुपए तो है, लेकिन इसको टुकड़ों का मतलब है दो रुपए मांग लिए, फिर आप तीन रुपए लाइएगा, फिर आप एक रुपए लेके आइए, फिर आप कंटिन्यू में मान लेते हैं चार रुपए लाइए, इसका टोटल दस रुपए होना चाहिए। समझ में आ रही है बात आपको? अगर पहले वाले पॉइंट को हम बात करें ना, तो इसको बोला जाता है शेयर एप्लीकेशन। आपको थोड़ा बहुत रिमाइंड होगा, इसको बोला जाता है शेयर एप्लीकेशन। उसके बाद जो नंबर आता है इसको बोलते हैं हम शेयर अलॉटमेंट।
First call, second call, first and final call.
इसके बाद का जो नंबर मेरा वन है ना, इसको बोला जाएगा फर्स्ट कॉल। इसके बाद जो नंबर जितने भी आएंगे उसको बोला जाएगा सेकंड एंड फाइनल कॉल। तो आप सिंपल सी बात समझिए कि एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के बाद क्या रहता है, अलॉटमेंट। अलॉटमेंट के बाद जितने भी नंबर चलेंगे ना, वो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ ऐसे सीक्वेंस चलेगा। क्वेश्चन रेज होता है, सर एप्लीकेशन पे हम कितना मिनिमम पैसा मांग सकते हैं शेयर होल्डर से? तो जवाब है कि मिनिमम आपको पांच परसेंट मांगना पड़ेगा। सॉरी, हाँ पांच परसेंट, मिनिमम फाइव परसेंट। अगर दस रुपए का शेयर है तो आप पचास पैसे तो रखना ही पड़ेगा एप्लीकेशन पे। अगर आप चाहते हो कि हम एप्लीकेशन पे चालीस पैसा मंगवा ले तो पॉसिबल, तो मिनिमम कितना है हमारा पांच परसेंट, ठीक है ना। दो वर्ड, वर्ड हो गए मिनिमम। मिनिमम एक था सब्सक्रिप्शन, वो था दस परसेंट, और minimum share value called, minimum value called कितना है, वो है हमारा पांच परसेंट।
सर मिनिमम सब्सक्रिप्शन नब्बे परसेंट है।
हाँ नब्बे परसेंट, सॉरी नब्बे परसेंट। मिनिमम सब्सक्रिप्शन कितना है, नाइन्टी परसेंट है। यहां तक समझ में आया? अब देखिए, जैसे अगर फुल पेमेंट होता है तो इसकी जनरल एंट्री क्या करते हैं नॉर्मली? नॉर्मली जनरल एंट्री करते हैं हम, पहली एंट्री बैंक, क्योंकि पैसा लेंगे हम बैंक में, तो बैंक अकाउंट डेबिट हो जाएगा, बैंक में पैसा आएगा। जब मैं, आप मुझे दस रुपए पेड करोगे, मान लो मैं कंपनी हूं और आपने मुझे दस रुपए पेड किया तो मेरे पास दस रुपए आए, तो बैंक अकाउंट डेबिट। और किस चीज के आएंगे, आप एप्लीकेशन फिल करोगे, शेयर एप्लीकेशन। मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं यहां पे, पहले पूरा ही लिख देते हैं, चलो टू शेयर एप्लीकेशन, मैं शॉर्ट फॉर्म ही लिख रहा हूं। इसके अंदर बीइंग क्या आएगा, share
Application
application amount receive,
याद नहीं
amount receive being आ गया शेयर एप्लीकेशन अमाउंट रिसीव। अगली एंट्री एक और करना पड़ेगा। इनफैक्ट आप ना कई बार ऐसा भी करते हो, शेयर एप्लीकेशन की जगह पे शेयर एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट भी कर देते हैं, समझे बात? कोई दिक्कत? या तो सिर्फ शेयर एप्लीकेशन लिखिए, या आपके पास ये भी ऑप्शन है कि share application and allotment इकट्ठी एंट्री कर दी हमने।
allotment
इसके बाद अगली एंट्री करेंगे share application
allotment
and allotment to equity,
to
share capital
equity share
capital
capital, to equity share capital. और ये आ गया हमारा दस रुपए, दस रुपए, जितने नंबर शेयर होंगे उसके हिसाब से बीइंग
याद है ये टेंशन नहीं लेना
शेयर या equity share application
transfer
amount transfer, TF लिख रहा हूँ मैं ट्रांसफर को, ठीक है, transfer to
transfer
equity share capital
equity share capital.
Equity share या आपका कैपिटल अकाउंट लिख सकते हो। तो अगर आपका लमसम हुआ ना तो ऑलवेज दो एंट्री होगा। मान लो आपके, मैंने कंपनी ने मेरे वाले एग्जांपल में एक लाख शेयर में से पाँच हजार शेयर इशू किए थे, तो पाँच हजार किए थे तो इकट्ठे पैसे लूँगा तो हो जाएगा क्या ये पाँच हजार मल्टीप्लाई बाय दस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टोटल पचास हजार रुपये आ जाएगा।
पाँच हज़ार दस पचास हज़ार
अगर एक लाख शेयर होंगे तो एक लाख इंटू में दस, दस लाख आ जाएगा। पहला केस देखिए आप, कोई दिक्कत इसमें नहीं, यहाँ तक क्लियर है। अब बात करते हैं इंस्टॉलमेंट वाले की। तो इंस्टॉलमेंट वाले के केस में, इस केस में हर किसी के दो दो एंट्री हैं, इसके भी दो जर्नल एंट्री होंगी, इसकी भी दो जर्नल एंट्री होंगी, इसकी भी दो जर्नल एंट्री होगी, इसकी भी दो जर्नल एंट्री होगी। तो पहले वाले का जर्नल एंट्री क्या होना है, पहले वाले का जर्नल एंट्री होना है हमारा शेयर, सॉरी बैंक से स्टार्ट होगा, या फिर मैं एक साथ ही करूँगा। पहले आप ये वाला पार्ट नोट कर लीजिए, इसके बाद मैं इसको इस साइड में इससे मिटा के फिर मैं यहाँ जनरल एंट्री करना स्टार्ट करूँगा। साथ के साथ पहले मैं ये भी समझा दूँगा calls in arrear, calls in advance, ये सारी बातें मैं समझाऊँगा, फिर जनरल एंट्री करूँगा। एक बार पहले आप इसको नोट करिए, फिर देखते हैं। इस वाले पोर्शन को बस नोट करिए आप पहले। ही क्वेश्चन आएगा मैक्सिमम टाइम तक। अब इंस्टॉलमेंट में आपको पता है कि दस रुपए का जो कॉल था उस दस रुपए को मैंने टुकड़ों में बांट दिया। जैसे दो रुपए क्या था हमारा एप्लीकेशन, तीन रुपए क्या है अलॉटमेंट, और जो ये एक रुपए है ये मैंने एक रुपए लिखा है, एक रुपए फर्स्ट कॉल को दिया और बाकी चार रुपए मैंने सेकंड एंड फाइनल कॉल को दिया। अब यहाँ पे क्या-क्या केसेस हो सकते हैं और क्या-क्या क्वेश्चंस हो सकते हैं मैं एक बार सारी चीज़ें समझा देता हूँ, इसको दोबारा लिख देते हैं या तो ऊपर करके, ठीक है। मान लेते हैं कि मेरे पास दस रुपये था और उस दस रुपये के लिए मैं डिटेल लिख देता हूँ यहाँ पे।
आप बताते जाना। मैंने मान लो दो रुपए लिखा, तीन रुपए लिखा, क्या डेढ़ रुपए हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, डेढ़ रुपए पॉइंट में भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो दो, तीन, पाँच, छः, साढ़े छः और ये हो गया साढ़े तीन। इसको क्या नाम दिया था हमने, बताओगे?
Application
बिल्कुल सही, शेयर एप्लीकेशन।
share allotment
और इसको क्या नाम दिया?
Share allotment.
Share allotment नाम दिया। एस एच मतलब शेयर्स, और इसको क्या नाम दिया?
first call second and final call.
first call. और इसको सेकंड कॉल कह लो या फिर फाइनल कॉल कह लो, दोनों ऑप्शन अवेलेबल है, कुछ भी कह सकते हो।
साथ ही में तो होंगे भी बच्चे।
अब देखना, मैं एक कंपनी की डिटेल बता रहा हूँ, एक्स वाई जेड लिमिटेड। ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके से काम कर रहा है, इसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ। मान लो point number one, case number one बात करते हैं। कंपनी है और केस नंबर वन की बात करें, कंपनी ने आपसे दस रुपए मांगे, आपसे ये भी बोलता है दो रुपए दो, और आपसे ये भी कहता है कि तीन रुपए दो, और आपसे ये भी कहता है कि डेढ़ रुपए दो, और आपसे ये भी कहता है कि साढ़े तीन, मतलब स्टेप बाय स्टेप मंथली या दो महीने तीन महीने के गैप में सारे पैसे मांगे। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूँ ना, कंपनी ने आपसे ये भी मांग लिए, ये भी मांग लिए, ये भी मांग लिए, ये भी मांग लिए, तो यहाँ अगर मैं आपसे कॉल्ड अप, कॉल्ड अप का मतलब होता है, कॉल का मतलब मांगना, तो कंपनी ने जो मांगा है कॉल्ड अप कितना होगा यहाँ पे? दस रुपए, ठीक है।
दस रुपये
अब शेयर होल्डर ने क्या करा, केस नंबर टू की बात करें, शेयर होल्डर ने, मैं ऐसे शेयर होल्डर की बात कर रहा हूं, ये पेड करा, ये पेड करा, सपोज करो ये पेड किया और ये भी पेड कर दिया, तो यहां पे इसे बोला जाएगा पेड अप। तो इस केस में पेड अप वैल्यू बताओ क्या होगा, क्योंकि उसने पेड कर दिया।
दस
दो केसेस समझ में आए। तीसरा केस नंबर थ्री देखना, ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है कि कंपनी ने आपसे ये वाला मांगा और ये मांगा और ये मांगा, ये मांगा ही नहीं।
छः बजे
तो जो पैसे अगर कॉल्ड अप में पूछूं तो आप बता दोगे कॉल्ड अप दो और तीन पांच और डेढ़ क्या होगा, साढ़े छह। लेकिन कॉल्ड अप तो ऑलरेडी पता चल चुका है हमें, तो मैं यहां पूछूंगा केस नंबर थ्री में अनकॉल्ड,
साढ़े तीन
अनकॉल्ड कैपिटल क्या है,
साढ़े तीन
और इसे अनकॉल्ड कैपिटल के साथ साथ इसे हम कैपिटल रिजर्व भी बोलते हैं।
कैपिटल
सॉरी, कैपिटल रिजर्व बोल दिया मैंने, रिजर्व कैपिटल,
हाँ
रिजर्व कैपिटल। एक क्वेश्चन पूछा जाता है, what is the difference between the capital reserve and reserve capital.
capital
तो डिफरेंस ये है, ये वाला जो दिख रहा है ना आपको साढ़े तीन, कंपनी ने मांगे नहीं है, कंपनी ऐसे पॉइंट पे इसको मांगेगी, यानी आपसे साढ़े तीन रुपए लेगी तो सही, लेकिन जब कंपनी बंद होने के कगार पे आ जाएगी तब अगर ये आपसे साढ़े तीन रुपए मांगा जाता है तो उसको बोलेंगे रिजर्व कैपिटल। मैंने अपने कैपिटल को रिजर्व कर रखा है। और कैपिटल रिजर्व क्या होता है, जैसे आपने कोई एसेट्स वगैरह बेचा और वहाँ से फायदा कमा लिया तो उसको हम कैपिटल गेन भी बोलते हैं और उसे कहाँ भेज देंगे हम, कैपिटल रिजर्व में भेज देंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैंने केस नंबर थ्री के बाद केस नंबर फोर पे आ जाते हैं। केस नंबर फोर में मान लेते हैं कि शेयर होल्डर ने ये, आप कंपनी ने सारे मांग रखे हैं, शेयर होल्डर ने ये पेड किया, ये पेड किया, ये पेड किया और सपोज ये पेड नहीं किया, तो पेड अप अगर मैं पूछूँ तो आप बता सकते हो शेयर होल्डर ने जो पेड नहीं किया, यहाँ पे मैं लिखूँगा अनपेड,
साढ़े छः। साढ़े तीन।
यहाँ पे बोलूँगा अनपेड,
अनपेड पूरे।
या तो मैं इसको भी फेल कर देता हूँ, ठीक है, अनपेड, या साथ के साथ बोल सकता हूँ calls in arrear, calls in arrear भी बोल सकता हूँ।
पाँच रुपये।
तो ये आ जाएगा, इन दोनों को जोड़ देंगे क्योंकि दोनों जगह फेल है ये, कितने आएँगे हमारे पाँच रुपए।
पाँच।
एक और केस देखते हैं, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकता है केस नंबर फाइव के कंपनी ने, कंपनी ने इससे ये मांगा, ये मांगा कॉल बाय कंपनी, कंपनी ने बोला ये दो, ये दो और ये दो और इसके बाद मत दो।
अलॉटमेंट दे
शेयर होल्डर ने क्या करा, पेमेंट जो किया वो सारा कर दिया, शेयर होल्डर ने पेमेंट कितना करा, सारा कर दिया, ये भी दे दिया, ठीक है।
सारा कर एडवांस।
तो यहाँ पे कंपनी ने नॉट कॉल है, लेकिन शेयर होल्डर ने ये भी दे दिया, तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा calls in advance, calls in advance.
In advance.
यहाँ से कॉन्सेप्ट जनरेट हो जाता है कॉल्स इन एडवांस से कि अगर आप कंपनी को पेमेंट नहीं दोगे तो कंपनी आपको पनिश करेगा। आपसे कंपनी ने पैसे मांगे और आप कंपनी को पैसे नहीं दे रहे टाइम पे, एक बार खरीदने के बाद, इसको खरीदने के बाद, तो कंपनी आपको पनिशमेंट देगा। दो ही पनिशमेंट हो सकते हैं, या तो आपके शेयर को अपने पास ले लेगा और आपके शेयर को कैंसिल कर देगा, दूसरा आपसे ब्याज ले सकता है। तो अगर आपसे इंटरेस्ट चार्ज हुआ ना कॉल्स इन एरियर पे, तो हमेशा याद रखना कॉल्स इन एरियर पे इंटरेस्ट होगा फाइव परसेंट और कॉल्स इन एडवांस पे इंटरेस्ट होगा हमारा।
Six
ये बातें कहाँ लिखी है, as per table F, companies act के टेबल एफ के अकॉर्डिंग, और ये पर एनम है, ये पर एनम है, रेट पर एनम है, ये फ्लैट सिक्स परसेंट नहीं है, पर एनम है। केस नंबर चार, अनपेड या calls in arrear. Calls in arrear का मतलब क्या होता है कि आपने क्या करा, पैसे नहीं दिए तो आपको पनिशमेंट मिलेगा और वो इंटरेस्ट के रूप में मिलेगा। आपको कंपनी को पैसे देने पड़ेंगे और इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। किस रेट से इंटरेस्ट? पाँच परसेंट के हिसाब से। दूसरा, अगर कंपनी को आपने एडवांस पैसे दे रखे हैं तो कंपनी आपको अब कंपनसेशन देगा और उस कंपनसेशन को इंटरेस्ट के पॉइंट में देगा, लेकिन अब आपको मिलेंगे कितने? छह परसेंट। गवर्नमेंट ने जो रूल बना रखा है, रूल इस अकॉर्डिंग में बना रखा है कि आपको मिले ज़्यादा और आपको देना पड़े कम। तो देना कब कम पड़ेगा? जब कॉल इन एरियर होगा और एडवांस में कितना होगा हमारा? छह। पुरानी बुक अगर आपके पास है या पुरानी बुक से पढ़ रहे हो तो पहले 10 और 12 परसेंट का रेट हुआ करता था, लेकिन अब ये रेट जो है ना फुल्ली रिवाइज हो चुका है, जो कि है 5 परसेंट और 6 परसेंट। जो जो अपडेट होता जाएगा मैं बताता जाऊँगा आपको क्वेश्चंस के बीच में, ठीक है। अब चलिए एक और केस देखते हैं। अगर मान लीजिए केस नंबर मैं यहाँ पे सिक्स लिख देता हूँ कि कंपनी ने आपसे मांगा, ये भी मांगा, ये भी मांगा, ये भी मांगा, ये भी मांगा, लेकिन शेयर होल्डर ने क्या करा, ये दे दिया, ये दे दिया, और या मान लेते हैं शेयर होल्डर ने बस एप्लीकेशन दिया, उसके बाद कुछ दे ही नहीं रहा। तो कंपनी ने क्या करा, इससे बोला कि भाई जब तुम आगे पैसे ही नहीं दे रहे तो आपको जो मैंने शेयर्स दिए थे, यानी आपके नाम पे जो मैंने डॉक्यूमेंट किया था वो डॉक्यूमेंट कैंसिल करने जा रहा हूं, आपसे वापस ले रहा हूं। तो यहाँ पे हो जाएगा, अगर मैं कॉल्स इन एरियर पूछूँ तो आप बोलोगे सर कॉल्स इन एरियर आठ रुपए है। कैसे आठ रुपए है? तीन, डेढ़ और साढ़े तीन, जोड़ो कितने हो गए? आठ रुपए। अब मैं बोलूँगा यहाँ पे कि मैं इसके शेयर्स को अब दूँगा नहीं, इसके शेयर फॉरफीचर हो जाएँगे। शेयर फॉरफीचर, तो सर शेयर फॉरफीचर कितने हो जाएँगे हमारे? जितने उसने दे दिए हैं उसी को फॉरफीचर करेंगे। फॉरफीचर का मतलब क्या होता है? जब्त करना, छीन लेना। तो जितने दे दिए हैं उसी को करेंगे। तो यहाँ पे होगा दो रुपए। अब सर मैंने मांगा तो मांगने के बाद क्या आपको मोहलत भी मिलना चाहिए? डेफिनेटली जब कंपनी कॉल करती है ना तो कॉल करने के बाद आपको टाइम दिया जाता है फोर्टीन डेज का, चौदह दिनों का आपको टाइम दिया जाएगा कि आप पैसे दे दें। अगर चौदह दिन तक भी आपने रिप्लाई नहीं किया तो मजबूरन कंपनी को शेयर फोरफीचर करना पड़ेगा, ठीक है। ये फोर्टीन डेज का टाइम होता है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से फोर्टीन डेज कहीं नहीं पूछा जाएगा आपका। इसके बाद अगर हम देखें, हमने शेयर फोरफीचर भी देख लिया, तो ये कुछ बेसिक बेसिक पॉइंट्स है, called up, uncalled, paid up. और अगर किसी कंपनी ने मांगा, मान लेते हैं इसे कॉल्ड अप बोला, इसे पेड अप बोला, पेड अप के साथ साथ ना इसे हम क्या बोल सकते हैं, यहीं पे लिख देता हूं मैं, फुल्ली पेड अप भी बोला जा सकता है, क्योंकि पूरे दे दिए हमने, और इसको फुल्ली कॉल्ड अप भी बोला जा सकता है। तो कुछ एक बेसिक पॉइंट्स आ सकता है। कॉल्स इन एरियर समझ में आया? कॉल्स इन एरियर का मतलब क्या है, शॉर्ट में बताओ कि हमने कंपनी ने पैसे मांगे, शेयर होल्डर ने नहीं दिया, फेल हो गए कॉल्स इन एरियर।
फेल हो गया।
इंटरेस्ट क्या है कॉल्स इन एरियर पे?
फाइव
पांच परसेंट। कॉल्स इन एडवांस क्या होता है? कंपनी ने मांगे ही नहीं, हमने फिर भी दे दिया, एडवांस में ले लो भाई, तो ये क्या है?
फिर भी दे दिया।
कॉल्स इन एडवांस। इसके बाद देखा जाए अगर शेयर फॉरफीचर का मतलब क्या है, जितने पैसे आपने दे दिए हैं उस पैसे को मैं आपको वापसी नहीं दूंगा और आपके सारे डॉक्यूमेंट भी कैंसिल कर दूंगा, तो ये क्या हो जाएगा? शेयर फॉरफीचर हो जाएगा। इसके बाद फुल्ली पेड अप में क्या है, आपने कंपनी ने सारे मांगे, चाहे कंपनी ने मांगे भी नहीं सारे, लेकिन आपने पूरे दस के दस पेमेंट कर दिए, तो क्या हो जाएगा? Fully paid up. Fully called up का मतलब कंपनी ने सारा मांग लिया। कॉल्स इन एडवांस पे इंटरेस्ट कितना है हमारा? छह परसेंट। तो फटाफट से एक बार ये कुछ बेसिक टर्म्स नोट करिए, इसके बाद जनरल एंट्री को देखेंगे हम, ठीक है ना।
क्या कर रहे हैं ये ऑनलाइन क्लास ले देखिए सर। ये ये दो नौ में एक रुपया डालना है। <laughs> गिरेगा तो सही।
एक साथ दो दो।
दो नौ पे सवार है।
भैया जो ये है वो जो अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी होता है उन्हीं के लिए।
समझ रहे?